हेलो बच्चो कैसे हैं आप बच्चो आज पढ़ेंगे हम कविता मन के भोले भाले बादल तो बच्चो इस कविता में कवी ने बादलों के आकार और रूप रंग के बारे में बताया है कवी कहता है कि बादल कई रंग के होते हैं काले सफेद भूरे और कई आकार के भी होते हैं आपने देखे होंगे बादल आसमान में कोई हाथी जैसा होता है और कोई पहाड जैसे बादल होते हैं कोई किसी पक्सी जैसे होते हैं तो आईए जानते हैं इस कविता में कि कवी ने और बादलों के बारे में क्या-क्या बताया है तो बच्चो आईए कविता पढ़ते हैं पहले यहां पर और देखते हैं कि बादलों के बारे में कविने क्या-क्या कहा है यहां पर आप देख रहे हैं कविता का नाम क्या है मन के भोले भाले बादल तो यहाँ पर लिखा है आप देख सकते हैं से क्या लिखा है यहाँ पर जबर जबर बालों वाले गुबारे से गालों वाले आप देख रहे हैं यहाँ पर जबर जबर बालों वाले गुबारों से गालों वाले लगे दोडने आसमान में जूम जूम कर काले बादल यहां पर कवी ने लिखा है कि जबर जबर बालों वाले यानि कि बड़े बड़े लंबे चोड़े जिनके बाल हैं और गुबारे जैसे फूले हुए गाल हैं जिनके लगे दोडने आसमान में वो क्या कर रहे हैं आसमान में दोड लगा रहे हैं जूम जूम कर काले बादल यानि कि मस्ती में उड़ रहे हैं ये बादल आगे यहां पर लिखा है कुछ जोकर से तोंद फुलाए जोकर देखा है आपने जोकर कैसा होता है बड़ी सी पेट होती है उसकी तो जोकर जैसी तोंद तोंद का मतलब होता है पेट पेट को फुला कर कुछ हाती जैसे सूंड उठाए और कुछ बादल कैसे है ऐसे लगता है जैसे हाती ने अपनी सूंड उठा रखी हो कुछ उंटों से कूबड़ वाले उंट की पीट देखी आपने कैसी होती है उंट की पीट उंची सी होती है पीट में उंची होती है उंट तो यहाँ पर ऐसे ही है बादलों की कुछ बादलों की पीट कैची है उंटों जैसी उंची और कुछ परियों से पंक फेलाए और कुछ बादल उन्हें क्या लगा रखा है जैसे परियों ने पंक लगा रखे हों परियां कैसी होती हैं बहुत सुन्दर होती हैं और उनके पंक होती हैं तो इसी परकार से कुछ बादल ऐसे लग रहे हैं जैसे परियां आ गई हों और उन यहां पर का है आपस में टकराते रहरे सेरों से मतवाले बादल और बादल क्या करते हैं आपस में टकरा रहे हैं और कैसे लग रहा है जैसे सेरों से मतवाले बादल जैसे कि दो सेर आपस में टकरा गए हूं और वे क्या कर रहे हूं दहार रहे हूं आवाज करते हैं ने बाद बादल ऐसे ही जैसे सेर आवाज करता है कुछ तो लगते हैं तूफानी और कुछ बादल कैसे लगते हैं बहुत तेज गती से आते हैं तूफान की तरह हवा जब तेज चलती उसे क्या कहते हैं तूफान कुछ रह रहकर करते सैतानी और कुछ बादल क्या करते हैं थोड़ा तेज उड़ते हैं फिर दीरे हो जाते हैं फिर तेज उड़ते हैं फिर दीरे हो जाते हैं कभी किसी पर टकराते हैं तो इस परकार से सैतानी करते हैं और कुछ अपने थैलों से चुपके जर जर बरसाते पानी तो कुछ अपने थैलों से बादलों के पास ऐसे लगता है जैसे कोई थैला हो उसमें पानी भरा हुआ हो और फिर क्या करते हैं बादल जर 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 बरसाते पानी और कुछ बादल क्या करते है ऐसे लगता है जैसे अपने थेले से पानी फेक रहे हो पानी बरसा रहे हो नहीं किसी की सुनते कुछ भी डोलक डोल बजाते बादल और क्या कहा है यहाँ पर कि बादल जो है किसी की नहीं सुनते ऐसे लगता है जैसे ढोल बजा रहे हों आगे यहाँ पर लिखा है रह रह कर छट पर आ जाते फिर चुपके उपर उड़ जाते बादल क्या करते हैं कभी कभी ऐसे लगता है जैसे कि वो छट पर आगे हों बहुत नीचे आ जाते हैं आसमान से बहुत नीचे कभी कभी जिद्धी बन करके बाद नदी नालों में लाते और कभी इतने बरस जाते हैं जिद्धी अपनी जिद पकड़ लेते हैं और फिर बरसते रहते हैं और इतना बरसते हैं कि बाड आ जाती है किसमे नदियों और नालों में नदी नालों में बाड आ जाती है फिर भी लगते बहुत बले हैं मन के भोले भाले वादल और फिर भी सब को क्या लगते हैं वो बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि बादल कैसे होते हैं मन के भोले भाले होते हैं मन के भोले भाले वादल तो बच्चो इस कविता को लिखने वाले लेका कवी का नाम क्या है कल्पनात सिंग आपने देखा यहाँ पर किसने लिखी यह कविता कल्पनात सिंग ने तो बच्चो यह थी आपकी कविता आगे यहाँ पर देखते हैं पाट के प्रसन उत्तर किस प्रकार से दे रखें और पहले देखते हैं कविता का सारांस और उसके बाद ब्याक्या करेंगे कविता की तो कुल मिलाकर इस कविता में जो कुछ कहा गया यहां पर सारांस में हम उसको आपको बताने वाले हैं आप ध्यान पूरबग देखें मन के भोले भाले बादल कविता का सारांज कि यहाँ पर कविता में क्या क्या कहा गया था जो कुछ मैंने आपको अभी बताया वो सब यहाँ पर भी लिखा हुआ है आप इसे अपनी नोटबुक में भी नोट कर सकते हैं और याद भी रख सकते हैं तो इस कविता में भिन भिन परकार के बादलों का चितरन किया गया है जो कविता आपने अभी पढ़ी ना उसमें भिन भिन परकार के बादलों का चितरन किया गया है कभी कहता है कि इन बादलों के बाल कैसे हैं जबरदार हैं और गाल कैसे हैं गुबारे जैसे हैं और कुछ बादलों में परियों से पंक लगे हैं, ये सभी बादल आपस में टकराते रहते हैं, और सेरों से मतवाले लगते हैं, कभी आगे कहता है कि कुछ बादल कैसे हैं, तूफानी हैं, और सैतान भी हैं, वे अपने थेलों से अचानक पानी बरसा देते हैं, ये बादल कुछ नहीं सुनते रह रहकर छत पर दिख जाते हैं और फिर तुरंत उड़ जाते हैं कभी कभी ये बादल जित पर अड़ जाते हैं और इतना पानी बरसाते हैं कि नदी नालों में बाड़ा जाती है कभी कहता है कि इन सब के बापजूद ये बादल अच्छे लगते हैं ये खाया भी अब आईए आगे पढ़ते हैं जो कविता दे रखी है उसके काब्यांसों की जो ब्याक्या करते हैं यहां पर उनका अर्थ देखते हैं यहां पर फिर से पढ़े कविता को आप देख रहें ने यहां पर काब्यांसों की ब्याक्या कितने काब्यांसे यहां पर कितने इसके कविता के कितने पार्ट बना रखें दो पार्ट तो पहला पार्ट देखते हैं पहला भाग देखते हैं इसका जबर जबर बालों वाले गुबारों से गालों वाले लगे दोडने आसमान में जूम जूम कर काले बादल कुछ जोकर से तोंद फुलाए कुछ हाती से सूंड उठाए कुछ उटों से कूबड़ वाले कुछ परियों से पंक लगाए आपस में टकराते रहरे सेरों से मत वाले बादल तो बच्चो यहां पर जो है आप देखे कुछ कटिन सब्द होंगे इसमें कविता में जैसे तोंद का मतलब क्या होता है मोटा पेट और मत वाले का क्या मतलब होता है मन मौजी तो यहां पर जो हमने आपको यह लाएने सुनाई इन लाइनों का अर्थ क्या होगा कैसे लिखेंगे हम परसंग लिखेंगे फिर उसके बाद ब्याक्या लिखेंगे प्रस्तुत पंक्तियां हमारी पाट्या पुष्टक रिमजिम भाग चार यानि कि कक्सा चार में संकलित कविता मन के भोले बाले बादल से ली गई हैं इसके क कभी ने बादल के भिन भिन रूपों का वरणन किया है। ये होगा आपके लिए प्रसंग। और आगे लिखेंगे आप ब्याक्षा कैसे लिखेंगे कभी कहता है कि बादलों के बाल कैसे है जबरदार है उनके गाल कैसे है गुबारे जैसे हैं वे आसमान में दोड़ने लगे हैं वे काले बादल हैं और जूम जूम कर इदर उदर आ जा रहे हैं कभी कहता है कि कुछ बादल जोकर जैसा पेट फुलाए हुए हैं कुछ हाती जैसे सून उठाए हैं कुछ बादलों के ओंट जैसे कूबर हैं और कुछ के परियों जैसे पंक भी हैं ये सभी बादल आपस में रह रहकर टक्रा रहे हैं ये सेरों जैसे मत वाले लगते हैं सेर देखा है ना आपने कैसे होते हैं वैसे ही बादल लग रहे हैं आगे दूसरा जो इसका भाग देखते हैं कविता का दूसरा कुछ लाइने और जो दे रखी हैं कुछ तो लगते हैं तूफानी कुछ रह रहकर करते सैतानी कुछ अपने थैलों से चुपके जर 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 बरसाते पानी नहीं किसी की कुछ भी सुनते नहीं किसी की सुनते कुछ भी ढोलक ढोल बजाते बादल रह रहकर छत पर आ जाते फिर चुपके उपर उड़ जाते कभी कभी जिद्दी बन करके बाड नदी नालों में लाते फिर भी लगते बहुत भले हैं मन के भोले भाले वादल तो बच्चो इसका जो हम परसंग कैसे लिखेंगे और कैसे इसके ब्याक्या करेंगे कैसे इसका आर्थ लिखेंगे यहाँ पर सब हम आपको बताने वाले हैं सबसे पहले देखें इन लाइनों में कुछ कटिन सब्द थे जैसे तूफानी तूफानी का मतलब तूपान की तरह बहुत तेज हवा की तरह और जिद्दी का मतलब हटी जो हट पकड़ लेते हैं और भले अच्छे का मतलब भोले भाले का मतलब निश्चल अब इसके बाद देखते हैं परसंग परसंग आप उसी परकार से लिखेंगे किया जैसे यहाँ पर देखा आपने कि प्रस्तुत पंक्तियां हमारी पाठे अपुस्तक रिमजिम भागचार में संकलित कविता के भोले भाले बादल से ली गई हैं इसके कवी हैं स्री कलपनाथ सिंग इसमें कवी ने बादल के भिन भिन रूपों का वरणन किया है ऐसे ही आ तूफान जैसे लगते हैं वे रह रहकर सैतानी रुक अपना लेते हैं और अपने थैलों में से जर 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 पानी वर्षा देते हैं कवी कहता है कि ये बादल कभी किसी की कुछ नहीं सुनते बस आपस में टकरा कर गर्जना करते रहते हैं जिसे सुनकर ऐसे लगता है जैसे वे ढोल बजा रहे हूं ये बादल कभी छत पर दिख जाते हैं फिर उड़ जाते हैं कभी कभी जिद पर अड़ जाते हैं और इतना पानी बरसाते हैं कि सभी नदी नालों में बाड़ा जाती है कभी कहता है कि इन सब के बापजूद ये बादल बहुत अच्छे लगते हैं क् कि ये मन के भोले भाले हैं. तो बच्चों, यहाँ पर जो है परसंग और ब्याक्या हमने आपको बताई, अर्थ बताया उन लाइनों का फिर से, तो आपने देखा, अब देखते हैं यहाँ पर कविता के रिमजिम पार्ट वन, मन के भोले बाले बादल तुमारी समझ से यानि कि इसके प्रस्न उत्तर देखते हैं पाठ के तो यहाँ पर देखते हैं सबसे पहले कभी कभी जिद्दी बन करके बाड नदी नालों में लाते उत्तर लिखेंगे आप, जब बादलों से बहुत अदिक बारिस होती होगी, तब नदी नालों में बहुत ज्यादा पानी भर जाने से उनमें बाड़ आ जाती होगी, इस तरहे बादल नदी नालों में बाड़ लाते होंगे. उसके बाद दूसरा नहीं किसी की सुनते कुछ भी ढोलक ढोल बजाते होंगे तो यहाँ पर जो यह प्रसने आपके लिए कि बादल ढोल कैसे बजाते होंगे उत्तर होगा आपका बादलों के आपस में टकराने से तेज आवाज होती होगी इस तरह बार बार टकरा कर वे बार बार गरजते होंगे उसे सुनकर ऐसा लगता होगा कि वे ढोल बजा रहे हैं आगे बच्चों यहाँ पर देखते हैं कुछ तो लगते तूफा नहीं कुछ रह रहकर करते सैतानी तो इसमें प्रसन होगा आपके लिए इन लाइनों में बादल कैसी सैतानिया करते होंगे उत्तर होगा आपका बादल कभी तेज आंदी और बारिस करते होंगे कभी रुख जाते होंगे कभी आपस में ठकरा कर चमकते और गरजते होंगे कभी नदी नालों में बार्ड ला देते होंगे इस परकार बादल तरह तरह की सैतानियां करते होंगे आगे यहाँ पर देखेंगे आप प्रसने आपके लिए कैसा और कौन यहाँ पर जो आपको एक टेबल मिलेगी इसमें आपको यहाँ पर लिखना है कैसा और कौन तो यहाँ पर आपके लिए होगा सूरज सी तो उत्तर में क्या लिखेंगे आप चमकीली और कौन थाली सूरज सी कैसी चमकीली और कौन थाली थाली होती है ना सूरज सी चमकीली फिर होगा आपके लिए अगला चंदासा, चंदासा कैसा गोरा, गोरी, चांद कैसा होता है, गोरा होता है नगोरा चिट्रा, तो चंदासा गोरी, और कौन? मुखडा तो चंदा सा गोरा मुखडा गोरा लिखेंगे आप इसके बाद हाती सा कैसा हाती सा कौन आदमी या बादल हाती सा भारी भरकम यहां पे आप बादल भी लिख सकते हैं आदमी भी कौन बादल जोकर सा जोकर सा कौन कैसा मोटा और कौन नाक जैसे जोकर की नाक होती है ना ऐसी मोटी उसके बाद परियू सा कौन सुन्दर कैसा होगा परियू सा सुन्दर और क्या है उसके कौन पंक पंक कैसे है परियू से सुन्दर और गुबारे सा कैसा फूला हुआ जैसे गुबारा फूलता है कौन पेट डोलक सा बज तो पर प्रसन था ना आपके लिए कि तूफान क्या होता है तो यहां पर आपका उत्तर होगा बारिस के साथ तेज चलने वाली आंदी को तूफान कहते हैं तूफान किसे कहते हैं बारिज के साथ चलने वाली आंदी को तूफान कहते हैं यहां पर प्रस्ण था ना आपके लिए कि तूफान क्या होता है तो क्या होता है तूफान बारिज के साथ तेज चलने वाली आंदी को तूफान कहते हैं और इसके बाद बादलों को तूफानी क क्यों कहा गया है तो इसका उतर होगा बादल ही तेज आंदी और बारिज लाते हैं इसलिए उन्हें तूफानी बादल कहा गया है अगला प्रसने आपके लिए किसाल के किन किन महीनों से ज्यादा बादल च्छाते हैं किन किन महीनों में ज्यादा बादल च्छाते हैं आपको बागी जिगे पर आप लिखेंगे बात कविता में काले बादलों की बात की गई है क्या बादल सजमुच काले होते हैं तो उत्तर होगा आपका कुछ बादल काले दिखाई देते हैं तो कुछ भूरे और सफेद लेकिन बादल सजमुच काले नहीं होते वे तो पानी की बाप से बनी बूंदों से बने हुए होते हैं तो बच्चो बादल की बात जो कविता में की गई है काले बादल कहा गया है तो कविता में यही प्रस्णा आपके लिए पूचा गया काले बादलों की बात की गई है क्या बादल सजमुच काले होते हैं तो आप लिखेंगे नहीं कुछ बादल काले दिखाई देते हैं कुछ भूरे और कुछ सपेद लेकिन बादल सजमुच काले नहीं होते वे तो पानी की बाप से बनी बूंदों से बने होते हैं आगे आपके लिए प्रस्थ्न है काथ सामें बाचीत करो और बताओ की बादल किन-किन रंगों के होते हैं तो आपके लिए उत्तर होगा बादल काले बूरे सपेद रंगों के होते हैं सुवे और साम को वे लाल रंगे भी दिखाई देते हैं इसके बाद कैसे कैसे बादल तो यहाँ पर प्रस्ण है आपके लिए तरह तरह के बादलों के चित्र बनाओ काले काले ड्राउने बादल गुबारे से गत्तों वाले गालों वाले बादल यहाँ पर होगा गालों वाले बादल और यहां पर हलके फुलके सुआने बादल तो आप इनका चितर बनाएंगे आप यहां पर से भी देख सकते हैं जैसे उत्तर में आपको यहां पर दिख रहा है काले काले ड्राउने बादल गुबारे से गालों वाले बादल और हलके फुलके सुआने बादल इसके बाद अगला प्रसनाप के लिए कविता में बादलों को भोला कहा गया है इसके अलावा बादलों के लिए और कौन कौन से सब्दों को इस्तिमाल किया गया है आपने देखा था ना भोले भाले बादल तो बादलों को भोला कहा गया है कविता में तो आप और बताएं कि और कविता में बादलों का और कौन कौन से सब्दों के लिए सब्दों से इस्तमाल किया गया है कि बादलों के और क्या क्या कहा गया है तो यहाँ पर आप बनाएंगे पहला होगा आपके लिए जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं यह मैं लिखा है यहाँ पर तो यहाँ पर क्या लिखेंगे आप मैप की जगे पे मतवाले बादल और जी पे जिद्धी बादल से पे सैतानी बादल और तू से तूफानी बादल, यहाँ पर आप देख सकते हैं, मतवाले जिद्धी, सेतानी और तूफानी बादल, इस परकार से आप इनको भरेंगे, फिल अप करेंगे इने, इसके बाद बारिस की आवाज है, कैसी कैसी होती है, आपने सुनी होंगी, और कविता में देखी, यह आवाज होती है बादल की जर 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 तो इसी परकार से पानी के बरसने की आवाज जर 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 पानी बरसने की कुछ और आवाजें लिखो आपने सुनी होंगी कैसी होती है टप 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 टिप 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 रिम जिम रिम जिम और घर घर चट चट चप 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 और च चम चम चर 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 ये सब क्या होती हैं बादल से बरसने की पानी बरसने की आवाजे होती हैं अब उसके बाद लास्ट परसने आपके लिए यहां पर कैसे कैसे पेड़ बादलों की तरह पेड़ भी अलग-अलग आकार के होते हैं कोई बरगत सा फैला हुआ कोई नारियल के प कविता भी तैयार करो तो यहाँ पर उत्तर आप देखें कोई पेड़ पिपल सा विशाल है कोई निम्बू के पेड़ सा छोटा है कोई पेड़ बांच जैसा लंबा और पतला है कोई पेड़ बरगत सा मोटा है कोई पेड़ नीम सा गना है कोई पेड़ बबूल सा टेड़ा मेड़ा है और बच्चो आगे यहां पर आप कविता स्वयम लिखेंगे किस परकार से आपने पेड़ों के बारे में कविता लिखनी है इसको आप स्वयम लिखेंगे तो बच्चो यहां पर आपने देखा मन के भोले बाले बादल का मैंने आपको कविता भी सुनाई और उसके सारान से भी बताया कविता का भावारते भी बताया और प्रस्नू के उत्तर कटिन सब दिये सब यहाँ पर मैंने आपको बताए तो आप इसी परकार से वीडियो को अगले पार्ट में फिर से देखेंगे अगला पार्ट दूसरी वीडियो में आज के लिए आपके लिए इतना ही काफी है आपका दिन सुब हो